हेलो गाइज हेलो गाइज कैसे हैं आप सब? मैं चिन्मय स्वागत करता हूं आपको अपना यूट्यूब चैनल competitive Guruji में। गाइज आज हम डिस्कस करने वाले हैं जीके की कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि आपके आने वाले एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होगा। चलिए क्लास को शुरू करते हैं। गाइज और एक बात, आप क्लास को जरूर लास्ट तक जरूर देखिएगा, आपको बहुत सारी मदद मिलेगा, बीच में छोड़ के नहीं जाएगा। चलिए क्लास को शुरुआत करते हैं बिना वो टाइम वेस्ट किए। गाइस चलिए आज का पहला क्वेश्चन की शुरुआत करते हैं। पहला question, which of the following is a trans Himalaya river? समझ में आ रहा है? गंगा, यमुना या सतलज या रवि, कौन सा रिवर है जो कि ट्रांस हिमालय रिवर है? आपको बताना है, जरूर बताओ, कमेंट करके बताओ आंसर क्या होगा। गंगा होगा या यमुना होगा या सतलज होगा या रवि होगा, क्या होगा इसका आंसर? जैसे कि आप सब देख सकते हो इसका आंसर सतलज होगा। देखो सतलज ही है जो कि ट्रांस हिमालय रिवर है। समझ में आ रहा है? चलिए गाइस चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के पर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जैसे कि आप सब देख सकते हो, इलेक्ट्रिक बल्ब का जो फिलामेंट है वो कौन सी धातु का मेड है? Electric bulb filament made of कौन सा धातु आपको बताना है? कॉपर, एल्यूमिनियम या लेड या टंगस्टन, कौन सा धातु? जैसे कि आप सभी को तो बच्चों वाला क्वेश्चन है, जैसे कि आपकी टेंथ स्टैंडर्ड में या नाइन्थ में पढ़ा होगा, इलेक्ट्रिक बल्ब का फिलामेंट के कौन सा धातु का यूज होता है बताओ? टंगस्टन, टंगस्टन का यूज होता है। इलेक्ट्रिक बल्ब का फिलामेंट टंगस्टन के साथ यूज, टंगस्टन धातु के यूज होता है। समझ में आ रहा है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। The Rowlatt Act pass in, कौन सी साल में रावलाट एक्ट पास हुआ था बताना है आपको, बताओ क्या होगा इसका answer? Nineteen, nineteen hundred five, nineteen hundred thirteen, nineteen hundred twenty five, nineteen hundred ninety nine. बताओ, नीचे कमेंट करके बताओ, अभी तक जल्दी से बताओ। आंसर ये होगा 1905 या आंसर बी 1913 होगा या आंसर सी 1925 होगा या 1990 होगा।
नाइनटीन होगा। बताओ। अभी तक सही आंसर नहीं आया, सही करने की कोशिश को। ये रावलाट एक्ट टेंथ में है, टेंथ स्टैंडर्ड में है, वो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, रेलवे में दो बार पूछा जा चुका है। रावलाट एक्ट कब पास हुआ था बताओ। जैसे कि आप सब देख सकते हो, टाइम अप हो गया। जैसे कि आप सब देख सकते हो 1919 में रावलाट एक्ट पास हुआ था। समझ में आ रहा है कौन सा ईयर में? 1919 1919 में रावलाट एक्ट पास हुआ था। समझ में आ रहा है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। Soil pollution is caused by, soil pollution कौन सी कारण से सॉइल की पॉल्यूशन होता है? सॉइल की पॉल्यूशन के लिए कौन जिम्मेदार है, कौन सी कारण बोलो? जैसे एरोजेल, एरोसेल या ओजोन या एसिड रेन या पान, कौन सा? जल्दी से बताओ कौन सा आंसर सही होगा। ओजोन नहीं, ओजोन नहीं, ओजोन कौन बोल रहा है? ओजोन कैसे होगा? ओजोन में तो सॉइल पोल्यूशन के साथ ओजोन का कोई भी रिलेशन नहीं है। एरोजेल, ओजोन या एसिड रेन या पान, क्या होगा? ओजोन नहीं होगा। मैं तो एक, एक ऑप्शन एलिमिनेट ही कर देता हूँ। बोलो और क्या होगा? एरोजेल, ओजोन, एसिड रेन या पान, बताओ। जैसे कि आपका आप सब देख सकते हो, इसका आंसर एसिड रेन ही होगा। समझ में आ रहा है? सॉइल पॉल्यूशन के मेन केस जो है, कॉज जो है वो है एसिड रेन। एसिड रेन की ही वजह से ही सॉइल की पॉल्यूशन होता है। समझ में आ रहा है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। Which one of the following is known as waterway planet? कौन सा ऐसी प्लानेट है जो कि वाटरवे प्लानेट माना जाता है? मैं आपको और भी ऑप्शन देख दूँ, ऑप्शन पहले देख दूँ, उसके बाद मैं आपको समझा दूंगा। मर्क्यूरी होगा या अर्थ होगा या मार्स होगा या जुपिटर होगा, कौन सा आंसर होगा? कौन सी ऐसी प्लानेट है? इसका मतलब है, इस क्वेश्चन का मतलब है कौन सी ऐसी प्लानेट है जहां पर कि, जहां पर वाटर पाया जाता है, so it is called as waterway planet. अभी तो सब बोल देंगे, अभी कौन गलत कर रहा है? मर्क्यूरी में वाटर है, कौन बोल रहा है मर्क्यूरी में वाटर है? बोलो, सही आंसर बोलने की कोशिश करो। अर्थ होगा इसका सही आंसर। जैसे कि आप सब देख सकते हो, अर्थ, हमारी अर्थ एक ही प्लानेट ऐसा है जहां पर कि वाटर पाया जाता है, सो इसको वाटर प्लानेट कहा जाता है, वाटर वे प्लानेट कहा जाता है। समझ में आ रहा है? नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। चलिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है, which article is state about setup of a high court. High court की सेटअप करने के लिए, सेटअप करने के बारे में कौन सी आर्टिकल बताता है? देखो, ये 217 या 241 या 219 या 252, कौन सा आंसर होगा? 52 अंडरलाइन है तो सब 52, अरे अंडरलाइन वो गलती से हो गया है, वो आंसर नहीं है। अब 52 क्वेश्चन देखने के बाद देख के सब 252 बोल रहे, ये क्या है? 252 नहीं है। बोलो कौन, बोलो कौन सा आर्टिकल होगा जो कि हाई कोर्ट की सेटअप बारे में बताएगा, बता रहा है। 250 नहीं है, मैं, मैंने बता दिया ना, 250 गलती से अंडरलाइन हो गया, 250 नहीं है आंसर। बोलो वो तीनों में से कोई है, एक है, बताओ कौन सा आर्टिकल। अभी तक सही आंसर नहीं है, नहीं आया। एक ही बच्चा जिससे प्रियांशु नाम के कोई बच्चा है जो कि सही आंसर दे रहा है, और सब वो उसका आंसर कोई अभी पेस्ट करने लगेंगे। देखो मैं बता देता हूँ, जैसे कि आप सब देख सकते हो इसका आंसर 217 होगा। 217 आर्टिकल में आपको बता रहा है कि आपका स्टेट मतलब स्टेट में हाई कोर्ट होगा, उसके बारे में कौन बता रहा है? 217। समझ में आ रहा है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। Geostationary orbit is the high at the height of geostationary orbit बताना है 600 किलोमीटर या 1000 किलोमीटर या three hundred thirty six thousand kilometre या 3600 किलोमीटर, कौन सा आंसर होगा? जियो स्टेशनरी ऑर्बिट कितना हाइट पर है बोलो, जल्दी से कमेंट करके बताओ। आंसर क्यों नहीं आ रहा है? कमेंट बॉक्स इतना ठंडा क्यों है? आप आंसर करने की कोशिश करो, बताओ। जियो स्टेशनरी ऑर्बिट कितना हाइट पर है? 600, 1000, three, thirty six thousand, six hundred, कितना हाइट पर जियो स्टेशनरी ऑर्बिट है? जैसे कि आप सब देख सकते हो 36,000 किलोमीटर इसका सही आंसर है। देखो जियो स्टेशनरी ऑर्बिट जो कि thirty six thousand, thirty six thousand kilometre metre में है। समझ में आ रहा है? Height of 36,000 kilometre, समझ में आ रहा है? नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। First train started in India में कौन सी साल फर्स्ट पहला ट्रेन शुरू हुआ था, आपको बताना है। पहला ऑप्शन 1851, सेकंड ऑप्शन 1852, थर्ड ऑप्शन 1853, फोर्थ ऑप्शन 1854। कौन से साल में आपको बताना है? बताओ जल्दी से बताओ, इतना लेट क्यों है बताओ।
जैसे कि आप सब देख सकते हो 1853 इसका करेक्ट आंसर। 1851 नहीं होगा, 1853 में देश का पहला रेलवे ट्रेन स्टार्ट हुआ था। समझ में आ रहा है? वो क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपके आने वाले ग्रुप डी या एनटीपीसी एग्जाम के लिए, क्योंकि देखो रेलवे का एग्जाम है तो रेलवे के बारे में ही पूछने की बहुत सारी संभावना है, वो पूछ चुका है। समझ में आ रहा है? तो इसका राइट आंसर कौन होगा? 1853, जैसे कि आप सब देख सकते हो। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। In which year Pulitzer Prize establish? Pulitzer Prize कौन सी साल में एस्टैब्लिश हुआ था आपको बताना है। समझ में आ रहा है? चलिए फर्स्ट ऑप्शन की ओर चलते हैं। 1918, सेकंड ऑप्शन 1917, थर्ड ऑप्शन 1922 या फोर्थ ऑप्शन 1928। कौन सी साल में पुलिजर प्राइज? पुलिजर प्राइज के बारे में बताना है। पुलिजर प्राइज बहुत पूछ चुका है एग्जाम में, आपको बताना है, जल्दी से बताओ कौन सी साल में पुलिजर प्राइज एस्टैब्लिश हुआ था। जैसे कि आप सब देख सकते हो 1917 में पुलिजर प्राइज एस्टैब्लिश हुआ था। कौन सी साल में? 1917। समझ में आ रहा है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। Open market operation is a part of credit policy या डेबिट पॉलिसी या डिपॉजिट पॉलिसी या नॉन ऑफ दिस. सब कुछ एग्जाम में SSC हो या रेलवे में हो, दो या चार की इकोनॉमिक क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो मैं एक आर कर लिया है। बोलो ओपन मार्केट ऑपरेशन में कौन शामिल है? इज पार्ट ऑफ, कौन सी पार्ट है? क्रेडिट पॉलिसी इसका पार्ट है या डेबिट पॉलिसी या डिपॉजिट पॉलिसी इसका पार्ट है या नन ऑफ दिस? क्या है open market operation? Open market operation की कौन पार्ट है? जैसे कि आप सब देख सकते हो credit policy open market operation की पार्ट है। समझ में आ रहा है? कौन सी है? Credit policy. Open market operation की पार्ट कौन सा है? क्रेडिट पॉलिसी ही ओपन मार्केट ऑपरेशन की पार्ट है। समझ में आ रहा है गाइस? आज के लिए इतना रखते हैं। आप क्लास को एक दो बार और देखो, आपका क्वेश्चन सब कुछ क्वेश्चन हो जाएगा। रिवाइज, रिवाइज करने की एक बार रिवाइज कर दो, आपको क्वेश्चन सब कुछ याद हो जाएगा। चलिए bye bye, thank you, have a, have a nice day.